चालीस बेस्ट किचन टिप्स समय निकाल कर ज़रूर सुने। एक बार बार उंगलियाँ चटकाने से हाथों की पकड़ कमज़ोर हो सकती है। ये नसों और मांसपेशियों को भी नुकसान पहुँचा सकता है। बार बार उंगलियाँ चटकाने से जोड़ों में सूजन आ सकती है, जिससे दर्द और तकलीफ़ हो सकती है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि ये गठिया का खतरा भी बढ़ा सकता है। इसलिए बार बार उंगलियाँ नहीं चटकानी चाहिए। नंबर दो, बच्चों की लंबाई बढ़ाने के लिए संतुलित आहार खिलाएँ, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, कैल्शियम और जिंक जैसे पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में हो। इनमें दूध, दही, पनीर, अंडे, चिकन, साबुत अनाज, सोयाबीन, नट्स, बीज, हरी पत्तेदार सब्ज़ियाँ और केला शामिल करें। जंक फ़ूड और सिंपल कार्ब्स से बच्चों को दूर करें। इससे आपके बच्चों की लंबाई बढ़ेगी। नंबर तीन, दो चम्मच देसी घी, एक चम्मच गुड़ और एक चम्मच हल्दी को मिलाकर एक कप पानी में उबाल लें। इसे ठंडा करने के बाद पी लें। दिन में दो बार इसे पीने से आपकी टूटी हुई हड्डी जल्दी जुड़ जाएगी। एक बार ये नुस्खा आप अपना के देखें, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर चार, कफयुक्त खांसी में दूध में अदरक उबालकर इसको पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। नंबर पाँच, खांसी जुकाम होने पर तुलसी के पाँच से सात पत्तियों को पीसकर पानी में डालकर काढ़ा बनाकर पी जाए, इससे आपकी खांसी जुकाम ठीक हो जाएगी। नंबर छः, नाशपाती में बहुत अधिक मात्रा में फाइबर और पानी होता है जो पेट और आंत के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। नंबर सात, रोज़ाना योग करने से शुगर और पेट की बीमारी दूर होती है। नंबर आठ, पानी में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर पीने से आपका पेट साफ हो जाएगा। नंबर नौ, शरीर में अगर आपके दाने हैं तो जहाँ दाने हैं वहाँ पर आलू को उबाल कर लगाएँ, इससे आपके दाने ठीक हो जाएँगे। नंबर दस, सूखा धनिए का चूर्ण बनाकर चाट लें, सूखी खांसी में बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको तेज़ खांसी चल रही है तो सूखा धनिया लें, उसको बारीक सा पीस लें और फिर उसको खा लें, इससे आपकी सूखी सूखी जो खांसी है उसमें आराम मिलेगा। नंबर ग्यारह, रोज़ाना दातून करने से दांत और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। नंबर बारह, हिलते हुए दांतों पर अदरक का पेस्ट लगाएँ और दांतों का हिलना बंद हो जाएगा। नंबर तेरह, उन लोगों को किडनी की बीमारी ज़्यादा होती है जो रात में पेशाब कर कर नहीं सोते हैं। नंबर चौदह, अगर आप बैठकर झाड़ू लगाते हैं तो आपको कभी भी घुटनों का दर्द नहीं हो सकता है। नंबर पंद्रह, काले अंगूर खाने से आपके चेहरे पर चमक आती है, साफ चेहरा साफ होता है। नंबर सोलह, गले में खराश होने पर थोड़ी सी सौंफ चबा लें, इससे बंद गला भी खुल जाएगा। अगर आपके गले में खराश है तो थोड़ी सी सौंफ चबा लें, इससे आपको आराम मिलेगा। नंबर सत्रह, ताज़ा हरा धनिया मसल कर सूंघने से छींकें आना बंद हो जाती है। नंबर अठारह, बैंगन के भरते में शहद मिलाकर खाने से अनिद्रा रोग खत्म होता है। आप शाम के वक्त बैंगन बनाएँ और उसमें शहद मिलाकर खा लें। नंबर उन्नीस, सुबह खाली पेट आम का शेक पीने से घुटनों का दर्द हो, दूर होता है, पर ध्यान रखें आम का शेक खाली पेट ज़्यादा ना पिएं। नंबर बीस, बिगर चीनी के नींबू पानी पीने से सांस की बदबू दूर होती है। मतलब जब आप नींबू बनाकर पिएं, नींबू पानी बनाकर पिएं तो उसमें चीनी ना डालें, इससे सांस की बदबू दूर होती है। इक्कीस, पानी में हरी इलायची उबालकर पीने से बुखार उतर जाता है। नंबर बाईस, रोजाना तीस मिनट चहल कम चहल कदमी करने से शरीर की सैकड़ों बीमारियाँ खत्म हो जाती है। नंबर तेईस, पानी पीकर पेशाब करने से आपकी किडनी साफ हो जाती है। नंबर चौबीस, नींबू के इस्तेमाल से दिमाग की कमजोरी दूर होती है और जिगर की कमजोरी से निजात मिलती है। नंबर पच्चीस, जिन औरतों की स्किन खुश्क और रूखी है उनको नाशपाती का सेवन करना चाहिए। इसमें भरपूर मात्रा में पानी होता है और फाइबर होता है जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर छब्बीस, अगर आप हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं तो इसके लिए तंबाकू, गुटखा, शराब इन सब का सेवन आपको नहीं करना चाहिए। ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। नंबर सत्ताईस, अगर आप घर में बोर हो रहे हैं या शरीर सुस्त सा है तो छुट्टियाँ प्लान करें, आउट स्टेशन घूमने जाएं, क्योंकि हवा पानी बदलने से ना केवल रिफ्रेश होते हैं बल्कि पेट की बीमारियाँ खत्म होती है। नंबर अट्ठाईस, खाने के बाद हमेशा दही या छाछ ज़रूर लें, इससे खाना आपका जल्दी, बहुत ही जल्दी हजम हो जाता है। नंबर उनतीस, सूजी के नियमित सेवन से हार्ट अटैक का खतरा कम होता है। नंबर तीस, जिनकी उम्र 40 के करीब की हो जाए उनको चुकंदर का सेवन करना चाहिए। चुकंदर उनकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर चार, इकतीस, अगर आपको सांस संबंधित बीमारी है तो आपको सफ़ेद पेठे का सेवन करना चाहिए। सफ़ेद पेठा हमारी सेहत के लिए, हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। नंबर बत्तीस, यदि जुकाम से सर दर्द हो रहा है तो गर्म पानी में नमक डालकर पैरों को धोएं, सर दर्द में आराम मिलेगा। नंबर तैंतीस, तरबूज का सेवन करने से सीने की कमी दूर होती है।
चौंतीस, अगर ज़्यादा वज़न उठाने की वजह से जोड़ों में दर्द है तो दूध में हल्दी मिलाकर पिएँ, इससे जोड़ों का दर्द दूर होगा। नंबर पैंतीस, ज़्यादा खाने की वजह से पेट खराब हो जाए तो थोड़ी सी अदरक चबा लें, इससे आपका पेट ठीक हो जाएगा। नंबर छत्तीस, माहवारी में दर्द होने पर कभी भी ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए, हल्का गुनगुना पानी करें और उससे नहाएँ। नंबर सैंतीस, जिस घर में कौवा चीखना शुरू कर दे उस घर में मेहमान आते हैं। नंबर अड़तीस, चेरी का इस्तेमाल हड्डियों को और जोड़ों को मजबूत करता है। नंबर उनतालीस, जंक फ़ूड खाने से कम उम्र में ही डायबिटीज़ होने का खतरा रहता है और यह हार्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक होता है, इसलिए जंक फ़ूड नहीं खाना चाहिए। नंबर चालीस, दही के ऊपर वाले पानी को फेंकना नहीं चाहिए, इसका सेवन लीवर को साफ़ करता है, इसलिए दही के ऊपर का पानी कभी भी भूल से भी फेंके नहीं। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।